Hey everyone, welcome to my cooking lunch blog. I hope all of you are doing well. तो आज मैं बना रही हूँ ओल की सब्ज़ी, जिसे कि सूरन भी बोलते हैं, Jimikand भी बोलते हैं और इंग्लिश में यैम भी बोलते हैं। तो उसी की मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। आप लोग इसे क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और जो लोकल वाला होता है ना, जो मतलब गांव वगैरह मिलता है देसी वाला, उसमें काफ़ी ज़्यादा खुजली होती है। अगर वो आप काटेंगे छीलेंगे तो। ये वो नहीं है, ये है मद्रासी ओल बोलते हैं इसे। इधर बेंगलोर में यही मिलता है और ये भी ठीक होता है टेस्ट में, और इससे हाथ में खुजली वगैरह नहीं होती, इसलिए मैं इसे ही बनाती हूँ। तो इसे मैंने अच्छे से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसमें पानी डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से कुकर में तीन से चार विसल आने तक इसे पका लेंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। वैसे जो लोकल वाला देसी वाला होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा टेस्ट होता है, बट ये भी ठीक लगता है खाने में, ऐसा कुछ नहीं है, बट इसमें खुजली नहीं होती है तो मुझे ये ज़्यादा पसंद है। अब मैं यहाँ पर प्लेन दाल बनाऊँगी। इसके लिए मैंने मूंग वाली छिलके की दाल ली है और मसूर की दाल ली है, दोनों मैंने आधा आधा लिया है। तीन से चार बार अच्छे से मैंने धो दिया उसे और थोड़ी देर के लिए पानी में रख देंगे जब तक कि कुकर खाली ना हो, क्योंकि मैंने कुकर में सूरन डाला है। तो अब मैं यहाँ पर ग्रेवी की तैयारी कर रही हूँ। ये बहुत बहुत तरीके से बनाई जाती है, सबके बनाने का तरीका थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होता ही है। मैं आज बना रही हूँ जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। आगे मैं और भी रेसिपी शेयर करूँगी, बट आज मैं बहुत ही सिंपल वाली बना रही हूँ, बट बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर प्याज टमाटर को काट लिया है और लहसुन और मिर्च को मैंने यहाँ पर कूट लिया है। इसके साथ ही मैं यहाँ बनाऊँगी ओ सॉरी रागी की रोटी, जिसे कि मड़ुआ बोलते हैं, मंडुआ बोलते हैं, जो भी बोलते हैं। मैंने पहले भी एक बार बनाई थी सत्तू स्टफ़ करके, आज मैं प्लेन रोटी बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ पर पानी डाला है और थोड़ा सा नमक डाला है और रागी का आटा डाला है। तो इसकी जो रेशियो है ना सेम सेम रहती है, मतलब एक कप अगर आप पानी डालते हैं तो एक कप आपको रागी का आटा डालना है। ऐसे ये थोड़ी देर के लिए अच्छे से यहाँ पर मतलब चला लेंगे, पका लेंगे। उसके बाद ढक करके इसे रख देंगे ताकि जब तक कि अच्छा से थोड़ा सॉफ्ट ना हो जाए गूँथने में उतने देर तक। यहाँ पर जो सूरन है वो भी अच्छे से पक गई है, देखिए थोड़ी थोड़ी फट भी गई है। आपको इतना ही इसे पकाना है। तीन से चार विसल में आराम से बहुत ही अच्छे से गल जाती है, मतलब गलती नहीं है, मतलब पक जाती है। अब मैंने एक साइड kadhai चढ़ाया है और एक साइड कुकर, इस साइड मैं दाल बना लूँगी। तो बहुत लोग बोलते हैं कैसे आप इतने सारे काम इतनी जल्दी कर लेते हो या सुबह सुबह। तो अगर आप सारी चीज़ों को एक साथ मतलब करोगे ना इस तरह से बैलेंस करके, तो सारी चीज़ें हो जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और सब कुछ हो जाता है। तो मैं यहाँ पर सिर्फ दाल, प्लेन ही दाल बना रही हूँ मैं, इसमें कोई भी मतलब ये नहीं बनाऊँगी। सिर्फ मैंने यहाँ पर हल्दी और नमक डाला है, बाद में मैं तड़का लगाऊंगी।
तो इधर इधर <laughs> दाल हो जाएगा और उधर मैं ओल को थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लूँगी ताकि वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, क्योंकि ओल में थोड़ा ज़्यादा ही तेल लगता है, वो अच्छे से मतलब थोड़ा ज़्यादा तेल में बनाई जाती है। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है और इसमें जो ओल थे मतलब सूरन जो भी बोलते हैं वो डाल देंगे और इसे धीमी धीमी नहीं, मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे अच्छे से फ्राई करेंगे एकदम सुनहरा होने तक। बहुत ज़्यादा भी तेल नहीं डालना है, नॉर्मली डाला है। और जो आटा था रागी वाला उसे भी मैंने गूँथ करके साइड में रख दिया है, बाद में इसके लास्ट में रोटियां बनाऊंगी। और इसे ना आप अच्छे से एक एक करके पलटे, नहीं तो ये टूट जाएंगी क्योंकि बहुत सॉफ्ट होती है इसे बॉईल करने के बाद। तो आप इस तरह से इसे अलटते पलटते एकदम अच्छे से लाल कर लें ताकि खाने में ज़्यादा अच्छा लगे। तो इस तरह से मैंने इसे अच्छे से यहाँ पर सेक लिया है, क्रिस्पी कर लिया है। तो अब मैं इसे निकाल लूँगी और इसी कढ़ाई में आगे की इसकी ग्रेवी बनाऊंगी। तो थोड़ा ही तेल डाला था तो थोड़ा आधा तो <laughs> ओल पी गया और आधा बचा मैं और यहाँ तेल नहीं डालूँगी, कढ़ाई में भी पूरा तेल लगा हुआ है। तो मैंने यहाँ पर जीरा, एक सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा हींग डाला है और जो प्याज काटा था ना वो इसमें डाल देंगे और लहसुन और मिर्च को जो हम लोगों ने कूटा था वो भी डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर बारीक बारीक काट के भी डाल सकते हैं। मैं इसमें खट्टा करने के लिए दही ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ चाहें तो कुछ और भी डाल सकते हैं, जैसे कि अचार या फिर आमचूर, जो भी मन हो, बट इस तरह से बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर टमाटर डाल दिया मैंने, साथ ही मैंने हल्दी, नमक और मिक्स मसाला डाला इसमें कि धनिया, जीरा, गोलकी वगैरह सब कुछ है, तो इसीलिए मैंने सिर्फ वही डाला एक चम्मच और लाल मिर्च डाला है। आपके पास नहीं हो तो आप अलग से धनिया, जीरा, मिर्च का पाउडर डालें और अच्छे से इसे भून लेंगे जब तक कि जो टमाटर अच्छे सॉफ्ट ना हो जाए। फिर मैंने यहाँ पर एक चम्मच रोस्टेड ये डाला है बेसन, जिसे मैंने हल्का सा भून लिया था वो डाला है मैंने। और लो फ्लेम कर देंगे एकदम से। उसके बाद इसमें दही ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप अगर एकदम तेज़ फ्लेम में कर देंगे ना तो दही फटाफट से फट जाएगी। तो इसे लो फ्लेम कर दीजिएगा और दही डालने के बाद लगातार फटाफट से चलाते रहिएगा तो एकदम से नहीं फटेगी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी ग्रेवी बनेगी। तो जब ये अच्छे से भुन जाए, मतलब जब ये कढ़ाई को छोड़ दे, उसके बाद आप इसमें पानी डाल दीजिएगा। जितना आपको गाढ़ा पतला रखना है उतना आप इसमें पानी डाल दीजिएगा। और जब इसे उबल जाए तब तक के लिए आपको वेट करना है। तो यहाँ पर जो दाल है वो भी अच्छे से यहाँ पर पक गई है। तीन से चार विसल मैंने लगाया था और अच्छे से दाल पक गई है। यहाँ देखिए जो ग्रेवी है अच्छे से उबल गई है। तो मैं इसमें मटर डाल रही हूँ, फ्रोज़न वाले मटर हैं, इसे मैंने पंद्रह बीस मिनट तक के लिए पानी में डाल करके छोड़ दिया था।
सॉरी, ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद जो ओल था ना, मतलब जो हमने उन्हें फ्राई करके रखा था क्रिस्पी करके, वो इसमें डाल दिया मैंने और थोड़ी देर के लिए उसे उबाल लेंगे। अब दाल में मैं यहाँ पर तड़का लगा रही हूँ, बहुत प्लेन सा तड़का है, सिर्फ जीरा, मिर्च और तेज़पत्ता, थोड़ा सा हींग डाला है बस। और दाल में डाल देंगे। दाल यहाँ पर बन कर के तैयार हो गई है। देखिए सब्ज़ी भी बन गई, दाल भी बन गई, दोनों चीज़ें बन गई और बहुत जल्दी से बन जाती, फटाफट से, इतना भी टाइम नहीं लगता है। डेली का खाना है, सिंपल सा खाना है, तो हो जाती हैं सारी चीज़ें। और यहाँ पर लास्ट में मैं यहाँ पर हरा धनिया डाल रही हूँ। देखिए यहाँ पर जो सब्ज़ी है बन कर के तैयार है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहें तो यहाँ पर हाँ, और दही जो लेंगे ना वो खट्टा दही लीजिएगा तो अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर से चाट मसाला डाल सकते हैं, या फिर दही कम खट्टी है तो यहाँ पर आप ऊपर से थोड़ा आमचूर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं एक साइड में रोटियाँ बनाऊँगी, जिसके लिए मैंने तवा चढ़ाया है, दूसरे साइड में यहाँ पर चावल चढ़ाया है, प्लेन चावल है। तो आज का जो लंच है बहुत सिंपल सा है, सिर्फ दाल चावल रोटी और सब्ज़ी बनाई है मैंने एक। बट इस तरह से मैं बनाती हूँ, जो अच्छा लगता है आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, और जो ओल की सब्ज़ी है उसे भी आप ट्राई कीजिएगा। और मैं लास्ट वाले जो रागी की मैंने रोटी बनाई थी उसमें बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आपने इतने अच्छे से रोटी कैसे बना ली। तो जब भी आप इस तरह से गर्म पानी में जो ग्लूटेन फ्री आटा होता है ना उसे आप गूँथेंगे ना तो रोटियां या फिर कुछ भी बहुत ही अच्छे से बन जाती, एकदम गेहूं के आटे की तरह ही काम करने लगती हैं। तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएंगी, रोटियां बिल्कुल भी नहीं फटेंगी, अच्छी से फूली फूली बन करके तैयार होंगी। तो रागी की रोटियां, ओट्स की रोटियां हमें अपने डाइट में शामिल करनी चाहिए क्योंकि ग्लूटेन फ्री होती है और जो लोग वेट लॉस करते हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। तो आप लोग इसे खा सकते हैं। मैं तो जनरली वीक में एक बार या फिर बना ही लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था। अब मैं यहाँ पर सैलेड काट रही हूँ, जिसके लिए मैंने गाजर और खीरा और बीटरूट काटा है। तो इस तरह से जब भी प्लेन दाल चावल खाने में सैलेड ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में, तो इसलिए मैंने यहाँ पर दिया है। और मैं कोशिश करती हूँ कि एक सैलेड तो हो ही। और यहाँ पर अभी आके पूछ रहा है कि क्या क्या बना रही हो, क्योंकि सुबह का टाइम होता है। मैं जनरली कोशिश करती हूँ कि इसके उठने के पहले बना लूँ, बट ये आज बहुत पहले उठ गया था, एकदम नहा धो करके रेडी है। और ये लंच बॉक्स <laughs> मांग रहा है सैलेड, उसे बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से ले कर के भाग जाना। और ये खाता भी नहीं है इस तरह से सैलेड कटा हुआ, लेकिन ले कर के उसे ज़रूर से भाग जाना है। यहाँ पर ये खोज रहा है, चुन रहा है कि क्या खाएगा, ये इसने कुछ भी नहीं खाया। लास्ट में मैंने इसे मांगा कि लंच बॉक्स दो, तो इसने मुझे सिर्फ एक कुकुम्बर निकाल करके दिया। <laughs> आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और रोटियों को रैप करने के लिए मैंने यहाँ यूज़ किया Oddy Uniwrap. इसमें जो रोटियाँ लंबे समय तक एकदम सॉफ्ट रहती है। और बहुत लोग पूछते हैं कि तीन रोटी क्यों देते हो आप, मतलब तोड़ते क्यों हो? तो मैंने पहले भी बताया हुआ है कि हमारे में तीन रोटी नहीं दी जाती है, मतलब थोड़ा अच्छा नहीं माना जाता है इसलिए। और आशीष तीन ही रोटियाँ खाते हैं जनरली, इसीलिए मैं थोड़ा सा तोड़ देती हूँ। और ये है सब्ज़ी सूरन वाली या ओल या जिमीकंद जो भी बोलते हैं वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आपने अगर ट्राई नहीं की तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये रहा आज का मेरा बहुत सिंपल सा लंच, बट बहुत ज़्यादा टेस्टी। और कैसी लगी मेरी आज की वीडियो मुझे कमेंट करके बताइएगा। और प्लीज़ जिन लोगों को नहीं पता वो चैनल को FOLLOW सब्सक्राइब कर ले, YouTube में देख रहे हो तो, और Facebook पेज को लाइक कर ले ताकि मेरी रोज़ की वीडियो आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।